हेलो दोस्तों, this is Krishna Vashisht और आप मुझे सुन रहे हैं आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Tet's Guru. और दोस्तों आज हम intelligence के टॉपिक को कवर करने वाले हैं। और अगर इस प्लेटफॉर्म पे आप फर्स्ट टाइम आए हैं, यानी कि आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यहाँ पे मैं चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागोजी की क्वालिटेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता रहता हूँ। और मैं कोशिश मेरी ये रहती है कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागोजी के अंदर आप जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर करें, चाहे किसी भी स्टेट का टेट हो, चाहे वो you know के के kvs हो या फिर ctet हो या किसी भी स्टेट का टेट हो, गवर्नमेंट एग्ज़ाम हो, जहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिले सीडीपी के अंदर, child development and pedagogy. Video को पूरा देखना दोस्तों, आपको मज़ा आएगा। intelligence के टॉपिक को मैं कवर करने वाला हूँ। बेसिकली डिटेल में मैं कवर नहीं करूँगा, मैं थोड़ा सा ब्रीफ आपको दूंगा। जितनी भी intelligence की थ्योरीज हैं वो एक ब्रीफ मैं आपको दूंगा उनका, उनके बारे में, और कुछ Definitions आपको बताऊंगा, कुछ कैरेक्टरिस्टिक आपको बताऊंगा, और हमारी जो intelligence है वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड करती है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो एक छोटा सा वीडियो मैं आपको बना के दूंगा और उसके बाद जितनी भी वीडियो आएंगी वो intelligence से रिलेटेड होंगी, थ्योरी से रिलेटेड होंगी। तो स्पेसिफिकली एक थ्योरी को मैं कवर करूंगा एक वीडियो के अंदर, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों intelligence. अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। It motivates मी, ये मुझे मोटिवेट ज़रूर करता है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों intelligence. इसको हम बुद्धि कहते हैं हिंदी में, साथ साथ में मैंने कहीं ना कहीं हिंदी भी यूज़ की है। मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है। आ, कुछ Definitions के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है to show presence of mind in new situation, मतलब कोई भी किसी भी व्यक्ति को या किसी भी बच्चे को हम इंटेलिजेंट कब कह सकते हैं। आप देखोगे दोस्तों intelligence एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है और इस ये इतनी एक ब्रॉड टर्म कही जा सकती है कि इसको हम लिमिटेड नहीं कर सकते एक डेफिनेशन में, हम इसको बांध नहीं सकते। इसके बहुत सारी Definitions बन सकती है। आप अलग-अलग बुक में देखोगे तो आपको हमेशा अलग-अलग डेफिनेशन मिलेंगी, जिनमें से एक डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, to show presence of mind. कोई भी व्यक्ति किसी भी you know difficult situation में अपने माइंड की प्रेजेंस को शो करता है, अपने माइंड की प्रेजेंस को शो करता है, तो उस व्यक्ति को हम कह सकते हैं कि भाई वो इंटेलिजेंट है, ठीक है। मान लो कोई आ, किसी प्रॉब्लम में आप फंस चुके हो, ठीक है, किसी किसी बच्चे को सपोज करो खेलते खेलते कोई चोट लग गई है और वो जैसे ही वो चोट लग गई तो उसका सारा का सारा जो ब्लड है वो बाहर आ रहा है। तो बाकी सारे बच्चे अगर सपोज करो घबरा गए हैं, लेकिन आप उनमें से एक ऐसे बच्चे हो कि जिसने देखा कि भाई हाँ इसका ब्लड सारा बाहर आ जाएगा, खून की कमी हो जाएगी, तो एक कहीं से कपड़ा लेके आया और वो हाथ में बांध दिया, ठीक है। तो देखो इतनी डिफिकल्ट सिचुएशन में, इतनी हैक्टिक सिचुएशन में उस व्यक्ति ने, उस बच्चे ने अपने माइंड की प्रेजेंस दी, ठीक है। तो उस व्यक्ति को, उस बच्चे को हम यहाँ पे इंटेलिजेंट कह, कह सकते हैं।
डेफिनेशन सेकंड देख लो एक बार, टू एडेप्ट एनवायरनमेंट अर्ली। देखो, किसी भी डिफ़िकल्ट एनवायरनमेंट को अडेप्ट करना ईजी नहीं होता। जो व्यक्ति ईजीली इसको अडेप्ट कर लेता है तो हम कह सकते हैं कि वो व्यक्ति इंटेलिजेंट है। जैसे हम सपोज़ करो हम अपने घर में रह रहे हैं तो रोज़मर्रा की ज़िंदगियों में जो यूटिलिटीज़ हमारे पास होती हैं तो उनको यूज़ करके हम अपना अपना दिन काटते हैं। लेकिन सपोज़ करो कि आप एक जंगल में चले गए, वहाँ पे रास्ता भटक गए, आपके पास जो बेसिक यूटिलिटीज़ हैं, जो बेसिक ज़रूरत का सामान है वो ही नहीं है, खाने पीने का सामान नहीं है, लेकिन फिर भी आप उस जंगल के अंदर अगर आपने एक दिन दो दिन गुजार लिए तो आपने उस एनवायरनमेंट को एडप्ट कर लिया, ऐसा हम कह सकते हैं। तो अपने आसपास के वातावरण को हम जितना अडेप्ट करते हैं उतना ही हमारे लिए अच्छा होता है, उतना ही वो व्यक्ति इंटेलिजेंट कहा जा सकता है। या फिर किसी भी टेस्ट में आप अच्छा स्कोर गेट कर रहे हो, you know आई को बहुत सारे I Q test होते हैं, उसमें अगर आप अच्छा स्कोर गेट कर रहे हो तो ये तो पढ़ाई से रिलेटेड है और हमारे समाज में ये डेफिनेशन काफ़ी you know प्रसिद्ध है, फेमस है कि जो बच्चा पढ़ाई में अच्छा होता है वो बच्चे, उनको हम बोलते ही इंटेलिजेंट बच्चे हैं। ठीक है, तो ये डेफिनेशन उन बच्चों के ऊपर है। ओके, तो बहुत सारी डेफिनेशन है इसके, मैंने तो यहाँ सिर्फ दो या तीन लिखी है, जस्ट एक आपको ब्रीफ देना चाहता हूँ मैं। उसके बाद बात करते हैं, हाँ, थोड़ा सा हिंदी में देख लेते हैं एक बार। हिंदी मैंने गूगल किया तो हिंदी में क्या डेफिनेशन निकल के आई। intelligence वह मानसिक शक्ति है। Obviously you know it related to mental level, I mean cognitive, intellectually, जो भी हम कह सकते हैं माइंड से रिलेटेड जितनी भी टर्म्स हैं, intelligence जो है एक मानसिक शक्ति कही जा सकती है, जो वस्तुओं एवं तथ्यों को समझने, उनमें आपसी संबंध खोजने तथा तर्कपूर्ण ज्ञान प्राप्त करने में सहायक होती है। बिल्कुल सही बात है। हम काफ़ी सारे रीजनिंग के क्वेश्चंस करते हैं तो उसमें आप एक नंबर से दूसरे नंबर में क्या पैटर्न खोज पा रहे हैं, कितना जल्दी सर्च कर पा रहे हैं, तो वो भी एक intelligence का ही पार्ट होता है। एक मानसिक शक्ति यहाँ पे कही जा सकती है। ठीक है, बुद्धि मनुष्य को नवीन परिस्थितियों, नवीन मतलब नया, नवीन परिस्थितियों को ठीक से समझने और उसके साथ एडेप्ट होने में सहायता प्रदान करती है। बिल्कुल सही बात है। ये तो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया ही था कि एनवायरनमेंट को अडेप्ट करना जो है बेसिकली जल्दी से जल्दी, ये भी एक intelligence का ही पार्ट होता है। उम्मीद करता हूँ कि आप अब तक जितना भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है आपको समझ में आया होगा। अब टर्मन के अकॉर्डिंग देख लेते हैं। Intelligence is the ability to think. जो हमारी intelligence है वो हमारी एक एबिलिटी है Think in terms of abstract idea. अब कोई भी व्यक्ति है, कोई बच्चा है, वो आउट ऑफ द बॉक्स सोच पा रहा है। जैसे जितने भी हमारे you know जो आर्टिस्ट होते हैं उनमें रहती है ये कि out of the box, out of the box बिल्कुल एक नया आइडिया किसी ने सोचा है किसी भी कंपनी में या किसी ग्रुप के अंदर, ठीक है, उसका आइडिया इतना फेमस हो गया आगे चल के कि उसका एक बिजनेस बन गया। You know that is also called intelligence. उसको भी हम यहाँ पे intelligence कह सकते हैं। तो एब्स्ट्रैक्ट मतलब एक यूनिक आइडिया। अब बहुत सारी पब्लिक तो अगर सोचती है तो एक, एक डायरेक्शन में सोचती है, you know भेड़ चाल जिसे कहते हैं। अब एक व्यक्ति ऐसा आया, सौ में से एक व्यक्ति ऐसा आया जिसने बिल्कुल ही अपोजिटली सोचा और उसका आइडिया हिट हो गया, तो ये भी एक intelligence का ही पार्ट है, ठीक है। तो टर्मन के according intelligence the ability to think in terms of abstract ideas. अब कुछ कैरेक्टरिस्टिक है इंटेलिजेंसी की, तो देख लेते हैं। Intelligence एबिलिटी ऑफ लर्न, जो जो व्यक्ति जितना ज़्यादा सीखता है अपनी लाइफ में वो इंटेलिजेंट उतना ही ज़्यादा बनता चला जाता है, ठीक है। ऑल्दो हमें पता है कि जो intelligence है वो हेरिडिटी के ऊपर ज़्यादा डिपेंड करती है, एनवायरनमेंट पे डिपेंड करती है, लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट ये भी बनता है कि अगर आप सपोज करो आपको वो बचपन में जब आपका जन्म हुआ था तो वो गुण ही आपको नहीं मिले आपके माता-पिता से जो इंटेलिजेंस के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप किसी एक पर्टिकुलर डोमेन में इंटेलिजेंट कहे जा सकते हो। आ, इसका एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहता हूँ कि मान लो कि आपको डांस बिल्कुल भी करना नहीं आता, आपकी उम्र है तीस साल, आपको बिल्कुल भी डांस नहीं करना आ रहा, और लेकिन आप डांस सीखना चाहते हो, आप इंप्रेशन जमाना चाहते हो दूसरों पर, लेकिन आपको आता नहीं, तो आप यूट्यूब से आपने कुछ वीडियोस निकाले और आपने डांस करना स्टार्ट कर दिया। एक दिन गया, दो दिन गया, तीन दिन गया, धीरे धीरे आप ने जो practice, you kept your practice up, आपने प्रैक्टिस को कंटिन्यू रखा, दो साल तीन साल लगे आपको डांस सीखने में और आप ऐसे बन गए हो जैसे कि प्रो डांसर होते हैं। और एक दिन आपने अपने डांस की परफॉर्मेंस दी किसी ग्रुप के सामने, अब उस ग्रुप में से एक व्यक्ति बोला वाह क्या डांसर है, लेकिन उस व्यक्ति को ये नहीं पता था कि दो साल पहले इसको कुछ भी नहीं आता था, लेकिन आप उस लेवल पे चले गए अपने आप को लेके कि वहाँ पे आप अपने खुद ही कोरियोग्राफ कर रहे हो अपने मूव्स को, आप अपने मूव्स को खुद ही बना रहे हो। तो इसको भी हम यहाँ पे इंटेलिजेंट कह मान सकते हैं। अब ये इंटेलिजेंसी कहाँ से आई? लर्निंग से तो आई ना, ठीक है। उसके बाद it is ability of think abstractly. Abstractly आप कितना सोच पा रहे हो ये भी intelligence का ही पार्ट है। Ability to solve problems, problem को कितना सोल्व कर पा रहे हो ये भी intelligence का ही पार्ट है। तो ये सारी डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं intelligence की कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पर कही जा सकती हैं।
अब बात करते हैं intelligence जो है वो डिपेंड करती है तीन चीज़ों पे, हेरिडिटी पे डिपेंड करती है, एनवायरनमेंट पे डिपेंड करती है और इनके प्रोडक्टिव नेचर पे डिपेंड करती है। मतलब हेरिडिटी और एनवायरनमेंट के तालमेल पर भी डिपेंड करती है। अब सीधी सी बात है भाई, हेरिडिटी वंशागति। अब ये कोई बच्चा जन्म ले रहा है तो it depends upon their parent traits, genes, genes पर डिपेंड करती है ये कि भाई माता पिता अगर ज़्यादा इंटेलिजेंट है तो बच्चा भी most probably you know chances है कि वो भी इंटेलिजेंट ही पैदा होगा। एनवायरनमेंट पे भी डिपेंड करती है कि अब कोई व्यक्ति, कोई बच्चा मान लो बचपन में उसकी you know वंशागति काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी वो इंटेलिजेंट जन्म लिया उसने, उसका माइंड बड़ा शार्प है, लेकिन वो एनवायरनमेंट उसको ऐसा मिला, वो ऐसे वाहियात बच्चों के बीच में रहा, I am sorry कि मुझे वाहियात टर्म यूज़ करनी पड़ रही है, लेकिन ऐसे बच्चों के बीच में रहा जिनको पढ़ना नहीं है, जो you know इधर उधर के काम करने में, चार सौ बीसी के काम करने में ज़्यादा उनका फोकस रहता है, तो वो बच्चा भी उन्हीं के जैसा बन जाएगा। जो शार्प माइंडेड बच्चा है वो भी उन वाहियात जैसे बच्चों के जैसा बन जाएगा। तो डेफिनेटली एनवायरनमेंट पे डिपेंड करता है, ठीक है, और इन दोनों के प्रोडक्टिव नेचर पे भी डिपेंड करता है, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट पे, ठीक है। I hope कि आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं। अब चलते हैं आगे। अब थोड़ा सा ना इतिहास डिस्कस कर लेते हैं intelligence का। भाई सीधी सी बात है, देखो यहाँ पे क्या है कि भाई 1905 में एक intelligence टेस्ट को बनाया गया और बनाने वाले का नाम था बिने। ये कई बार आ चुका है क्वेश्चन। 1905 में फर्स्ट intelligence टेस्ट को फॉर्म किया गया था बाय बिने। 1908 की बात करते हैं, concept of mental age, mental age का कॉन्सेप्ट दिया गया गिवन बाय साइमन, और मेंटल एज का कॉन्सेप्ट है यहाँ पर M A divided by C A, mental age divided by chronological age, ठीक है, और इसको बोला गया I Q. इसको क्या बोला गया जो दोस्तों, I Q. अब 1916 की बात करते हैं, revised I Q formula by Terman. अब इसी फॉर्मूले को थोड़ा सा रिवाइज कर दिया गया, मतलब परसेंटेज में बोला गया, इनटू हंड्रेड कर दिया इस फॉर्मूले में, तो हम परसेंटेज भी निकाल सकते हैं then, ठीक है। तो अब कंप्लीटली फॉर्मूला क्या बना, M A divided by C A into में hundred, M A divided by C A into में हंड्रेड, ठीक है। अब जैसे कोई भी व्यक्ति है, मान लेते हैं कि कोई पंद्रह साल का बच्चा है, अब वो बीस साल के बच्चे की तरह सोच पाता है, मतलब उम्र तो उसकी पंद्रह साल है, सोच वो बीस साल, you know बीस साल के व्यक्ति की रहा है, तो उसकी जो मेंटल एज है वो ट्वेंटी ईयर्स हो गई, ठीक है। इस तरीके से आप मेंटल एज मतलब दिमाग की जो उम्र है वो, you know दिमाग की जो उम्र है वो बीस साल हो गई। क्रोनोलॉजिकल एज क्या होती है, यानी कि सी ए, सी ए वही चीज़ है जो कि उस व्यक्ति की एक्चुअल एज है। उस बच्चे की जो एक्चुअल एज कितनी है, पंद्रह साल, तो सी ए हो गया पंद्रह।
और एम ए क्या हो गया आपका ट्वेंटी, क्योंकि वो you know बीस साल के बच्चे की तरह सोच पाता है। दोबारा से समझाऊं, मान लो एक व्यक्ति है पच्चीस साल का, ठीक है, वो सोच पा रहा है, उसका दिमाग ज़्यादा शार्प है, वो सोच पा रहा है तीस साल के व्यक्ति के बराबर, तो उसका जो एम ए हो गया, एम ए क्या है, मेंटल एज, मेंटल एज जो उसकी हो जाती है बच्चों वो हो जाती है तीस साल, और जो उसकी क्रोनोलॉजिकल एज है यानी कि सी ए वो हो जाती है पच्चीस साल, ठीक है। तो इस तरीके से हम I Q निकाल सकते हैं। अब इसमें भी कुछ स्पेशल केसेस हैं, ध्यान से देखो, M A is equal to C A, अगर एम ए सी ए के बराबर हो गया, it means क्या है कि जो उसकी मेंटल एज है वही उसकी जो उसकी क्रोनोलॉजिकल एज है वही उसकी मेंटल एज है, मतलब पच्चीस साल का व्यक्ति है तो पच्चीस साल के बराबर ही सोच पा रहा है, ठीक है। तो उसका जो I Q है वो हंड्रेड पर, ये जो हंड्रेड है वो I Q level क्या है उसका हंड्रेड है, ठीक है। अच्छा, एवरेज व्यक्ति हम ऐसे कह सकते हैं, M A greater than C A हो गया। एम ए का मतलब अब जो व्यक्ति मान लो पच्चीस साल का है तो उसका क्रोनोलॉजिकल एज तो पच्चीस हो गया, सोच पा रहा है वो तीस साल के व्यक्ति के बराबर, तो एम ए यहाँ पे बड़ा हो गया सी ए के मुकाबले, तो उसका I Q ना सौ से बड़ा हो आएगा, और वो आएगा ही आएगा सौ से बड़ा, तो वो ज़्यादा इंटेलिजेंट कहे जा सकते हैं। और इसका उल्टा कर दें कि एम ए जो है लेस हो गया सी ए से, तो उसका जो I Q है वो सौ से कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें हमने एक मार्क सेट कर दिया which is hundred. अब जिनका हंड्रेड है वो तो एवरेज की कैटेगरी में आएगा, हंड्रेड से ऊपर तो ज़्यादा intelligence माना जाएगा, हंड्रेड से नीचे कम intelligence माना जाएगा। तो ये फॉर्मूला जो है रिवाइज किया गया टर्मन के द्वारा, व्हाटएवर। तो ये History जो है थोड़ी सी मैंने आपको बताई है। अब हम जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उस पर आते हैं, थ्योरीज ऑफ intelligence. मतलब intelligence की थ्योरीज काफ़ी सारी हैं, तो जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि मैं वन बाय वन डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो अभी कुछ ब्रीफ मैं आपको दे देता हूं। अभी एक थ्योरी है यूनिफैक्टर थ्योरी, इसको बनाया था अल्फ्रेड बिने ने, यूनिफैक्टर थ्योरी। इसमें थोड़ा सा, इसमें किसके अबाउट है ये थ्योरी, तो थोड़ा सा मैंने नीचे लिखा हुआ है, it reduces all ability to a single capacity, ठीक है। यूनिफैक्टर मतलब यूनि मतलब वन, तो बेसिकली इस थ्योरी में क्या बताया गया है कि जितनी भी हमारी एबिलिटीज हैं बेसिकली उसको रिड्यूस किया गया एक सिंगल एबिलिटी में, ठीक है, सिंगल कैपेसिटी में। तो इसी के अबाउट थी थ्योरी, इसको मैं डिटेल में नेक्स्ट टाइम डिस्कस करूंगा, एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा। उसके बाद बात करते हैं सेकंड टू फैक्टर थ्योरी। अब इसमें इस थ्योरी के अंदर दो फैक्टर डिस्कस किए गए हैं। स्पीयरमैन काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरी है ये, जी फैक्टर है एक और एक एस फैक्टर है। जी फैक्टर जनरल फैक्टर और एस फैक्टर है स्पेसिफिक फैक्टर। जी फैक्टर मतलब जो जनरल फैक्टर होते हैं कि जो व्यक्ति जन्म लेता है, जब वो बच्चा होता है तो काफ़ी सारी एबिलिटीज़ होती हैं उसके अंदर, वो सारी एबिलिटीज़ है ना दूसरे बच्चों के अंदर भी होती हैं, तो ये जनरल है, कॉमन एबिलिटीज़ हैं ये, ठीक है। फिर किसी किसी के अंदर एक स्पेसिफिक फैक्टर होता है।
एक स्पेसिफिक फैक्टर होता है किसी किसी के अंदर, वो उसको यूज़ करके, उसको पॉलिश करके, प्रैक्टिस करके वो अपने डोमेन में आगे निकल जाता है, उसी डोमेन में वो आगे निकल जाता है। जैसे विराट कोहली है, विराट कोहली अब उसके अंदर कुछ एबिलिटीज़ हैं, जैसे कैलकुलेशन वो कर सकता होगा, तो कैलकुलेशन तो हर कोई कर सकता है। कैलकुलेशन मैं कर सकता हूँ, कैलकुलेशन आप कर सकते हो, कैलकुलेशन विराट कोहली कर सकता है भाई साहब, कैलकुलेशन एक चौकीदार कर सकता है। तो ये तो जी फैक्टर हो गया, जनरल फैक्टर। लेकिन विराट कोहली, क्या चीज़ विराट कोहली को विराट कोहली बना रही है, ठीक है, उसकी प्रैक्टिस, उसका क्रिकेट का खेलना, उसकी एबिलिटी क्रिकेट के अंदर, क्रिकेट डोमेन के अंदर, जिसको लेके, जो कि एक स्पेसिफिक फैक्टर है। अब वो एबिलिटी एक चौकीदार के अंदर नहीं है, वो मेरे अंदर नहीं है, वो आपके अंदर नहीं है, फिर भी वो स्पेसिफिक फैक्टर उसको आगे तक लेके जाती है। तो बेसिकली बहुत ही इंटरेस्टिंग थ्योरी है। आ, वीडियो बनाऊंगा तो वीडियो में देखना, आ, अभी तो जस्ट मैं एक छोटा सा ब्रीफ दे रहा हूँ आपको। उसके बाद फिर थ्योरी आती है आ, इसमें three factor theory. Three factor theory 1911 में बनाई गई थी, स्टर्नबर्ग के द्वारा बनाई गई है ये। थ्री फैक्टर में मतलब तीन फैक्टर है इसमें, एनालिटिकल, क्रिएटिव और प्रैक्टिकल। एनालिटिकल मतलब किसी चीज़ को आप कितना उसका विश्लेषण कर पा रहे हो, क्रिएटिव क्रिएटिवली कितना सोच पा रहे हो, प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकली बिहेवियर आपका क्या है, मतलब प्रैक्टिकल जैसे हम बोलते हैं ना बी प्रैक्टिकल, तो प्रैक्टिकल नेचर आपका क्या है, तो वो तीन फैक्टर थ्योरी है। उसके बाद मल्टी फैक्टर थ्योरी, इसमें ये थॉर्नडाइक ने बनाई थी और इसमें intelligence सीरीज ऑफ स्किल्स और टैलेंट्स, इन्होंने कहा था कि बहुत सारे टैलेंट्स होते हैं, सीरीज होती है, स्किल्स होती है, व्हाटएवर, काफ़ी सारे हैं इसके अंदर, तो इसलिए इसको मल्टी फैक्टर बोला गया। उसके बाद बात करते हैं ग्रुप फैक्टर थ्योरी। इसमें डिफरेंट डिफरेंट एबिलिटीज़ को ग्रुप की फॉर्म में शो किया गया है और उसको बनाया था लुइस थर्स्टन ने उन्नीस सौ सैंतीस में। It is a cluster of abilities, बहुत सारी एबिलिटी इन्होंने डिस्क्राइब की है इसके अंदर। वर्बल कंप्रीहेंशन, वर्ड फ्लुएंसी, कोई कोई इंग्लिश में काफ़ी, कोई कोई नॉट इन इंग्लिश बट किसी किसी लैंग्वेज में काफ़ी अच्छा होता है। आपने बहुत सारे व्यक्ति को देखा होगा कि लैंग्वेज को काफ़ी जल्दी कैच कर लेते हैं, सात लैंग्वेज, दस लैंग्वेज। मैं ऐसे व्यक्ति को जानता था जिसको मो जिसको ऑलमोस्ट टेन लैंग्वेजेस आती थी। नंबर you know facility, कोई व्यक्ति बहुत सारे you know numbers में नंबर्स में बिलीव करते हैं तो you know spatial visualisation, ये आर्किटेक्चर से रिलेटेड है। एसोसिएटिव मेमोरी, मतलब एक जानकारी को दूसरी जानकारी से लिंक कर लेते हैं, जिसकी वजह से वो याद रख पाते हैं बहुत सारा डाटा। तो ये सारा का सारा ग्रुप फैक्टर थ्योरी है। इसके अलावा भी इसके अंदर है, मैंने लिखी नहीं है यहाँ पे, इसको डिटेल में वीडियो बना के आप लोग के सामने लेके आऊँगा। उसके बाद very very important सिक्स्थ थ्योरी है ये थ्योरी ऑफ multiple intelligence. इसमें भी काफ़ी सारे you know abilities के बारे में बताया गया है। हवार्ड गार्डनर ने इस थ्योरी को बनाया था उन्नीस सौ तिरासी में। आ, ये सारी, और यहाँ जनरली क्वेश्चन आता है यहाँ से बॉडी काइनेस्थेटिक intelligence, मतलब आ, जो कोरियोग्राफर होते हैं, जो डांसर होते हैं, you know interpersonal मतलब एक दूसरे को you know समझना, इंट्रापर्सनल you know दूसरे व्यक्ति को अच्छे से समझना, या जो साधु संत होते हैं वो इंट्रापर्सनल होते हैं, वो लिंग्विस्टिक लैंग्वेज से रिलेटेड है, या लॉजिकल मैथमेटिकली मैथमेटिक्स से रिलेटेड है, स्पाशियल विजुअली आर्किटेक्चर से रिलेटेड है, म्यूजिकल intelligence ये सिंगिंग वगैरह से रिलेटेड है, नेचुरलिस्टिक intelligence ये आपका नेचर से रिलेटेड है। तो ऐसे व्यक्ति जो होते हैं, तो ये आपकी जो थ्योरी है ये गार्डनर की थ्योरी है, उन्नीस सौ तिरासी में इन्होंने दी थी। तो दैट्स इट दोस्तों, ये पूरा एक लेक्चर मैंने आप लोगों के सामने रखा है। स्टार्टिंग में जैसे मैंने आपको बताया कि जस्ट एक ब्रीफ मैं आपको दूंगा, पूरा intelligence मैंने इसमें कवर किया हुआ है, एक छोटा सा ब्रीफ मैंने आपको दिया है, और नेक्स्ट टाइम एक एक थ्योरी को मैं आप लोगों के सामने डिस्क्राइब करूंगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर आप if you are new on this YouTube channel so please do subscribe, because your एक single subscribe it motivates me a lot. Thank you very much इस वीडियो सेशन को सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों।